सूप्रभाद बच्चों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है आज हम हिंदी की पाठे पुस्तक बाल माधूरी बाल माधूरी, पेज नमबर 29 इसके दुबारा आज हम दो अक्षर वाले शब्द का दो अक्षर वाले शब्दों का दुबारा अभ्यास कर रहे हैं क्योंकि अब मुझको यह भी पता करना है कि आप बच्चों को इनको रीड करना, इनको पढ़ना आ गया है या नहीं आज मैं आपको यह पढ़कर सुनाऊंगी और उसके बाद मैं सभी पेरेंट्स से यह रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज पेरेंट्स आप इन वर्ट्स को इन शब्दों को पढ़ते हुए अपने बच्चों की एक छोटी सी वीडियो बनाए चाहे वो सिरफ इस लाइन को हो पढ़ने की चाहे इस लाइन को हो या इस पेज पे दो अक्षर वाले शब्द कोई भी हो चाहे वो इस लाइन में हो 28 पेज पे जहां पे भी आपको लगे कम से कम बच्चे 10 अक्षर पढ़ते हुए उस वीडियो में मुझे सुनाई दें और वह वीडियो आज आपने जो ग्रूप में हम होमवग भेजते हो होमवग ग्रूप में आपने जरूर सेंड करनी है ताकि मुझे कुछ तो पता लगे कि बच्चे वाक्य में पढ़ रहे हैं या जस्ट रिटन काम पे ही जोर लगाया हुआ है तो अब हम पढ़ते हुए इसको देखेंगे कि कैसे पढ़ना है ठग ठग ठक ठक अब हम इसको बच्चों को ऐसे पढ़ने का भी अभ्यास नहीं करवाएंगे कि ठक ठक कोशिश अब हम आगे ये करेंगे कि बच्चे सिधा पढ़ें डर, डस, धक, धल, तन, तट, ठक, ठन, दस, दम, धन, धक, नल, नथ, पल, पर, फल, फन, पेरेंट्स मैं ये दुबारा इसलिए इसका भ्यास करवा रही हूँ क्योंकि जब तक बच्चों को दो अक्षर वाले शब्दों को पढ़ना ही नहीं आएगा तब तक हम तीन अक्षर वाले शब्द नहीं पढ़ पाएंगे, बच्चे नहीं कर पाएंगे, इसलिए आ अगर अगर बहुत अच्छा है, अगर बच्चा सीधा ही ऐसे पढ़ देता है, दस, दम, नल, नथ, तो वो तो बहुत ही अच्छा है, और ऐसे कम से कम दस अक्षर पढ़ते हुए, अपने बच्चों की एक छोटी छोटी वीडियो बना के ज़रूर होमवक वाले ग्रूप म वीडियो, धन्यवाँ